नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का। News18 Madhya Pradesh Chhattisgarh देख रहे हैं आप। मैं हूं अपर्णा मौजम। शुरुआत कर रहे हैं बिग ब्रेकिंग की neemuch की खबर के साथ, जहां bulldozer एक्शन चला हुआ है। अवैध अतिक्रमण पर बुलडोजर चलाया गया है। अतिक्रमण हटाने का यहां पर नोटिस दिया गया था। एक हफ्ते भर पहले ही ये नोटिस दिया गया था। 16 लोगों के अवैध अतिक्रमण को यहां से हटाया गया है और प्रशासन का कहना है कि 7 दिन पहले ही यहां लोगों को नोटिस दे दिया गया था कि अगर वो अपना कब्जा नहीं हटाएंगे तो उन पर एक्शन होगा और ये कार्रवाई यहां पर हुई है। बुलडोजर से ये कार्रवाई neemuch में की गई है। विश्वदेव शर्मा हमारे सहयोगी फोन लाइन पर जुड़ रहे हैं। विश्वदेव, 7 दिन पहले ही नोटिस दे दिया गया था, लेकिन उसके बावजूद यहां से जो लोगों के कब्जे हैं वो क्यों नहीं हटे और अब ये कार्रवाई हुई, इसके बाद क्या कुछ हो रहा है वहां पर?
जी अपर्णा जी, neemuch में यह बड़ा मामला हुआ है और चूंकि प्रशासन ने कई बार ऐसे स्थान नोटिस दिए तो आम लोगों की धारणा ये थी कि नोटिस आता है, कागज आता है और चला जाएगा और हम बेखौफ अतिक्रमण करते रहेंगे। पर यह बदले हुए परिवेश में एक बड़ा सख्त संदेश है कि अगर शासन को हल्के में लिया तो बुलडोजर चलेगा। आपको बता देना चाहता हूं कि कनावटी neemuch से लगा हुआ है, सबसे पॉश एरिया बनने जा रहा है, यहाँ मेडिकल कॉलेज बनने जा रहा है और neemuch से सटा होने के कारण करोड़ों रुपए यहाँ जमीनों के भाव है। चूंकि और उसके अलावा सबसे बड़ा मुद्दा यह है कि लोग बाग अतिक्रमण करके उसको बेच देते और फिर दूसरी जगह अतिक्रमण कर लेते हैं, अपने पट्टे की व्यवस्था कर देते।
जी।
तो इस पे अंकुश लगाने के लिए प्रशासन की यह बड़ी कार्रवाई और सख्त कार्रवाई के रूप में देखा जाता है। इस पूरे कार्रवाई को neemuch टीआई ने अपने कैंट टीआई ने अपना हाथ में लेकर बड़ी दबंगता से इस कार्रवाई को अंजाम दिया है।
बहुत शुक्रिया आपका इस पूरी जानकारी के लिए विश्वदेव शर्मा, हमारे सहयोगी neemuch से जानकारी देते हुए कि पहले भी इस तरह के नोटिस लोगों को मिले हैं और इसी ख्याल में कि नोटिस मिलेगा लेकिन कार्रवाई नहीं होगी, यहाँ लोगों ने अपने कब्जे नहीं हटाए, लेकिन इस बार नोटिस भी मिला और कार्रवाई भी हुई है। अगली खबर इंदौर से, जहां तेंदुए की दहशत देखने को मिल रही है। सुपर कॉरिडोर में यहां तेंदुआ नजर आया। इन्फोसिस IT park में वन विभाग ने सर्च ऑपरेशन चलाया हुआ है। सूचना के बाद यहां पर वन विभाग की टीम सर्च ऑपरेशन चला रही है तेंदुए को ढूंढने के लिए। तेंदुआ यहां पर देखा गया, जिसके बाद आसपास में लोग दहशत में हैं। सुपर कॉरिडोर में ये तेंदुआ नजर आया। मिथिलेश गुप्ता हमारे सहयोगी हमारे साथ जुड़ रहे हैं इंदौर से। मिथिलेश, तेंदुआ नजर आया था, उसके बाद अब सर्च ऑपरेशन को लेकर क्या हरकत है वहां पर, क्या कुछ कह रहा है वन विभाग?
देखिए, जो रहवासी लोग हैं उनके द्वारा वन विभाग को सूचना दी गई थी कि सुपर कॉरिडोर पे उन्होंने एक तेंदुआ देखा है और तेंदुआ इन्फोसिस के गेट की तरफ से अंदर गया। इन्फोसिस को सूचना दी जाती है। फिलहाल इन्फोसिस का भी गेट बंद है और इस वक्त इन्फोसिस के तमाम जो बड़े अधिकारी हैं वो और वन विभाग के जो अधिकारी हैं इस वक्त सर्चिंग अभियान में जुटे हुए हैं और फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के जो रेस्क्यू टीम है जारी है। फुट मार्क देखा जा रहा है, अभी तक फुट मार्क मिला नहीं है। इन्फोसिस के अंदर पर फुट मार्क देखा जा रहा है। ढोलक वालों को बुलाया गया है, शायद तेज आवाज से तेंदुए का कोई मूवमेंट नजर आए और आसपास जो सीसीटीवी लगे हुए हैं उन सीसीटीवी से तेंदुए को देखा जा रहा है। फिलहाल अभी तेंदुआ नजर नहीं आया है। जानकारी मिली थी, रहवासियों ने ये सूचना दी थी कि इन्फोसिस के अंदर तेंदुआ गया। तेंदुआ की जानकारी मिलते साथ ही इस वक्त वन विभाग का जो पूरा अमला है वो इन्फोसिस में मौजूद है और एहतियात के तौर पर टीसीएस ने भी अपने सारे गेट को बंद कर दिया है क्योंकि इन्फोसिस के पास में ठीक टीसीएस लगा हुआ है। अगर सुपर कॉरिडोर की बात करते हो तो आसपास में करीब 50 से ज्यादा बड़ी टाउनशिप है, बड़ी वहां पे वो है, मल्टीज है, रहवासी क्षेत्र बड़ा, तो इसलिए अब वहां पे लगातार सर्चिंग अभियान चलाया जा रहा है कि चल से चल अगर तेंदुआ है तो तेंदुआ को चल से चल रेस्क्यू करके पकड़ा जा सके, वरना कोई भी बड़ा हादसा हो जाएगा। फिलहाल एहतियात के तौर पर इन्फोसिस और टीसीएस के दोनों गेट बंद है। वन विभाग का एक बड़ा रेस्क्यू इस वक्त इन्फोसिस के अंदर चल रहा है।
बहुत शुक्रिया आपका इस जानकारी के लिए। बिलासपुर में कर्मचारियों ने प्रदर्शन किया है। अपनी 11 सूत्रीय मांगों को लेकर यहां कर्मचारियों ने प्रोटेस्ट किया। केंद्र के समान महंगाई भत्ते की मांग कर्मचारी कर रहे हैं। आंदोलनकारियों ने कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा। मांगे पूरी नहीं होने पर आंदोलन करने की चेतावनी दी है। केंद्र के समान ही इनका डीए किया जाए, महंगाई भत्ता किया जाए, ये मांग कर रहे हैं यहाँ पर कर्मचारी। तस्वीरें आप देख पा रहे हैं इनकी 11 सूत्रीय मांग, जिसको लेकर ये सड़क पर उतरे और प्रदर्शन किया।
तृतीय वर्ग।
जो प्रमुख मांग है हमारा 4% महंगाई भत्ता। शासन ने अभी जब बीजेपी सरकार अभी चुनाव में थी उस समय घोषणा भी किया था कि जब जब महंगाई भत्ता केंद्र का बढ़ेगा तब तब हम महंगाई भत्ता बढ़ा देंगे। अभी तो यही स्थिति बना हुआ है कि 4% महंगाई भत्ता चुनाव आयोग ने अनुमति भी दे दिया है, उसके बाद में भी अभी तक जारी नहीं किया जा रहा है। हम चाहते हैं 4% महंगाई भत्ता केंद्र से जब से जारी किया है तब से दिया जाए।
हमारा जो प्रदर्शन था, चूंकि हमारे अभी नए सरकार की नियुक्ति में महीना डेढ़ महीना ही हुआ है, लेकिन उन्होंने दूसरे संवर्गों की मांगों को जो पूरी करते आ रहा है, आज का इसी के अनुरूप हमारा एक ध्यानाकर्षण कार्यक्रम था कि अनुरोध ज्ञापन सौंप करके हम चाहते हैं कि हमारे भी मांगों के प्रति शासन सचेत हो जाए, सजग हो जाए।
अगली बड़ी खबर कोरबा से आपको बता रहे हैं, जहां जोरदार हंगामा किया गया। एक महिला ने यहां यह हंगामा किया है। अवैध निर्माण हटाने गई नगर निगम की टीम के सामने महिला ने यह हंगामा किया। बुलडोजर के सामने ही महिला बैठ गई और जमकर हंगामा करने लगी। महिला ने निगम की कार्रवाई का विरोध किया है। तस्वीरों में भी आप देख सकते हैं, यहां पर बुलडोजर बुलाया गया था नगर निगम की ओर से कार्रवाई के लिए, लेकिन देखिए इस महिला को जमीन पर बैठी हुई है, उसने यहाँ हंगामा किया, शोर मचाया और बुलडोजर के सामने ही बैठ गई। वहीं दंतेवाड़ा में 3 नक्सलियों को गिरफ्तार किया है। जवानों ने 3 नक्सलियों को पकड़ा। सर्च ऑपरेशन के दौरान घेराबंदी कर इन्हें पकड़ा गया। बारसूर थाना क्षेत्र से गिरफ्तारी हुई है। मंगनार गांव के जंगल से इन 3 नक्सलियों को पकड़ा गया है। तीनों को न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया। सर्च ऑपरेशन के दौरान घेराबंदी करके इन तीनों ही नक्सलियों को यहां पकड़ा गया है। ये 3 नक्सली जो टीवी स्क्रीन पर आप इन्हें देख पा रहे हैं, इन तीनों को ही पकड़ा गया है। सर्चिंग के दौरान घेराबंदी कर ये पकड़े गए हैं। बारसूर थाना क्षेत्र में इनकी गिरफ्तारी हुई। देवास में बीजेपी विधायक रामेश्वर शर्मा ने भूगोल बदलने की बात कह दी। एक कार्यक्रम में उन्होंने कहा कि अभी केवल 370 हटाया है, अभी सिर्फ इतिहास बदला है, एक मौका और दे दो, हम भूगोल को भी बदल देंगे। उनकी माने तो राजा राम के बेटे लव की राजधानी लाहौर थी और उसे भी हम लेकर रहेंगे, ये कहना था रामेश्वर शर्मा का।
बताओ कौन है वो व्यक्ति? मोदी। इसलिए धन्यवाद है जो तुम्हारी बात कह रहा है। अगर बताओ कौन है वो व्यक्ति जिसने 370 हटाई है? अभी केवल तुमने इतिहास बदला है, एक मौका और देना। मैं देवास की चामुंडा की धरती पर बोलकर जा रहा हूं, अगले मौके में भूगोल भी बदल कर दिखा देंगे। ये आपको हम बता देना चाहते हैं, ये हमारा संकल्प है। जिन लुटेरों ने लाहौर कराची दी है उनको बता देना चाहते हैं, लाहौर कराची उनके बाप की नहीं है, राजा राम के बेटे लव की राजधानी लाहौर थी। एक दिन उसको लेकर रहेंगे।
वहीं महात्मा गांधी पर टिप्पणी करने के बाद सुर्खियों में आए कालीचरण महाराज ने एक बार फिर बड़ा बयान दिया है। उन्होंने जाति, धर्म और संप्रदाय को लेकर कई बड़ी बातें कही। कालीचरण महाराज ने कहा कि हिंदुओं में जाति व्यवस्था समाप्त कर देनी चाहिए। वहीं राम मंदिर निर्माण पर कहा कि जो राजा सनातन धर्म का झंडा बुलंद करने के लिए आगे बढ़ रहा है उसका साथ दे।
ओम काली,
हमारे साथ मौजूद है महाराज कालीचरण जी। महाराज कालीचरण जी, आपका स्वागत है सबसे पहले तो छत्तीसगढ़ में।
ओम काली, ओम काली, ओम काली।
महाराज, आप हिंदू राष्ट्र की बात करते हैं तो हिंदू राष्ट्र कैसे बनेगा? सिर्फ हिंदुओं का राष्ट्र होगा क्योंकि बाकी समुदाय के लोग भी तो देश में हैं।
पाकिस्तान किसका राष्ट्र है? किसका है? मुसलमानों का है। तो भारत हिंदुस्तान होना चाहिए, हिंदुओं का आना चाहिए। पाकिस्तान में जितना सम्मान हिंदुओं का है उतना ही भारत में मुसलमानों का होना चाहिए। पाकिस्तान में जितने मंदिरों का सम्मान है उतना ही मस्जिदों का सम्मान भारत में होना चाहिए। ऐसा हिंदू राष्ट्र होना चाहिए।
तो आप वो 5 लाख तोड़े गए मंदिरों की बात करते हैं, आप अभी मस्जिदों की भी बात कर रहे हैं, तो क्या चाहते हैं कि वो 5 लाख मंदिर फिर से बने?
हाँ हाँ,
राम मंदिर बन गया और भी
बिल्कुल चाहिए हमें। हमारे 5 लाख का मंदिर जो मुसलमानों ने फोड़ दिए वो वापस चाहिए। वो हमारी प्रॉपर्टी है हिंदुओं की और हमें चाहिए। हमें ईरान भी चाहिए, इराक भी चाहिए, अफगानिस्तान भी चाहिए, पाकिस्तान भी चाहिए, बांग्लादेश भी चाहिए, ब्रह्मदेश भी चाहिए, इंडोनेशिया भी चाहिए, कंबोडिया भी चाहिए, ताइवान भी चाहिए, भूटान भी चाहिए, नेपाल भी चाहिए, तिब्बत भी चाहिए, श्रीलंका भी चाहिए, अंडमान निकोबार लक्षद्वीप भी चाहिए। यही हिंदू राष्ट्र है और ये चाहिए।
आप जाति व्यवस्था को खत्म करने की बात करते हैं, तो कैसे होगा? उसका समाधान भी तो कुछ बताना चाहिए कि कैसे ही बोलने से हो जाएगा।
भगवान ने भगवत गीता में बोला है, चातुर्वर्ण्यम मया सृष्टम गुणकर्म विभागशः तस्य कर्तारमपि मां विद्य कर्तारमव्ययम्। भगवान बोल रहे हैं चारों वर्णों की रचना कर्मों के कारण और गुणों के कारण से हुई है। ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र जन्म से कोई नहीं होता। कोई भी ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र जन्म से नहीं है, कर्म से है। इसलिए यह अभी की सड़ी हुई वर्ण व्यवस्था, सड़ा हुआ जातीयवाद, वैदिक वर्ण व्यवस्था नहीं है। इसका ऐसे त्याग कर देना चाहिए जैसे हम कचरे का त्याग कर देते हैं। शैव, वैष्णव, शाक्त, जैन, बौद्ध, सिख, ये प्रमुख छह साधना पंथ मिलाकर सनातन हिंदू धर्म। इसमें इस्लाम और क्रिश्चियनिटी नहीं है, क्योंकि इस्लाम और क्रिश्चियनिटी धर्म ही नहीं है, क्योंकि उनमें पुनर्जन्म साइंस नहीं, कर्मफल व्यवस्था नहीं है, कर्मफल साइंस नहीं और टारगेट ईश्वर नहीं। क्रिश्चियनिटी में तो भी ईश्वर का टारगेट दिखाया जा रहा है, लेकिन इस्लाम में सिर्फ 72 हूरों का लालच दिया जाता है। जो राष्ट्रहित का कार्य कर रहा है उस राजा को साथ दो। ये अंतिम समय है, हमारे हाथ में अंतिम मौका है, नहीं तो 12,000 साल के लिए नरक में जाना पड़ेगा हमको अगर हमने धर्म रक्षा नहीं की, राष्ट्र रक्षा नहीं की तो। ये देवभूमि का रक्षण करना हमारा आद्य कर्तव्य है। और इन अहंकारी लोगों के पीछे न जाते हुए जो लोगों ने अपना अहंकार छोड़ के राष्ट्रहित के लिए, धर्महित के लिए कार्य किया है, राम मंदिर बनाया है, उनको साथ दो।
ये थे कालीचरण महाराज जी, जिन्होंने कहा कि देश हित और धर्म हित में लोग कार्य करें, वही राजा को चुने जो देश हित और धर्म हित के काम में सामने आ रहे हैं। कैमरामैन मनीष के साथ आकाश शुक्ला, News18 Raipur, Chhattisgarh.
और अब बात छतरपुर की, जहां 7 साल की मासूम बच्ची के साथ हैवानियत करने वाले आरोपी को पुलिस ने 6 घंटे बाद गिरफ्तार कर लिया। आरोपी यूपी के झांसी का रहने वाला बताया जा रहा है। पुलिस ने रेप और पॉक्सो एक्ट की धाराओं में मामला दर्ज कर लिया है और आरोपी ने अपना जुर्म भी कबूल किया। रायपुर में स्कूल के बच्चों से मारपीट हुई है। बाहरी तत्वों ने यहां छात्रों से मारपीट की है। मदर्स प्राइड स्कूल है ये, जिस स्कूल के छात्रों को पीटा गया। सुंदरनगर के दशहरा मैदान में मारपीट की गई छात्रों के साथ। छात्रों के साथ हुई इस मारपीट का वीडियो भी सामने आया है। इन तस्वीरों में आपको दिखाई दे रहे हैं। वहीं खंडवा में महिलाओं ने शराब के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। महिलाएं शराबी पुरुषों से परेशान होकर कलेक्ट्रेट पहुंच गई, जहां उन्होंने जमीन पर बैठकर धरना दिया। महिलाओं ने नारेबाजी करते हुए अफसरों से गांव में शराब को बंद करवाने की मांग की है। बता दें कि गांव में शराब का ये आलम है कि 15 साल के बच्चे भी शराब के आदी हो चुके हैं, वो उन्हें लत लग चुकी है। बच्चों के साथ आई महिलाओं ने मारपीट की बात की और चोट के निशान भी दिखाए।
जो समस्या है सब वही लीजिए। हम किताब पट्टी ला के दिए कि क्या करें आप भाइयों के पास तो पैसे रहते ही नहीं, तो कहाँ से उनको किताब पट्टी ला के दिलाने। और हमारी मांग है कि कच्ची पक्की दारू नहीं होना है गांव में, सब यहाँ से वहाँ तक बंद करवाए, क्योंकि 15 से 16 साल तक बच्चे शराब पी पी के घर में माता पच्ची करते, न जो पति है 300 रुपये मजदूरी करते तो हम 150 रुपये की बहियों करती, तो 300 रुपये दारू सब 300 रुपये मजदूर की सब शराब पी जाती।
हम तागले मोरी से आए हैं शराब बंद करवाने के सिलसिले में, क्योंकि हमारे गांव में छोटे छोटे बच्चे हैं और 15 साल के बच्चे भी शराब पी रहे हैं, बड़े बड़े पी रहे हैं। हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं और आदमी लोग शराब पी के आते हैं और मार ठोक करते हैं, तो हम छोटे छोटे बच्चे को लेके कहाँ जाए।
इसलिए आए कि शराब बंद होना चाहिए, कच्ची पक्की दोनों बेटा। क्या ये उम्र में मेरे से मारने से होता, शराब पी के आते मारते लोगों के घर भगाते, कहाँ लग मेरे लोगों के घर जाके सोना।
क्या मजदूरी बनती मेरे से, जितनी बनती उतनी लाती हूँ। शराब बंद होना बेटा।
हमारे यहाँ लगभग जनसंख्या 3000 है और इस हमारा गांव बहुत पिछड़ा हुआ है। मातृशक्ति यहाँ पे रोजगार करती रहती है, जो भी दिहाड़ी मजदूरी 200-300 रुपए की मजदूरी होती है। तो कुछ शराब के आदि इस प्रकार लोग हो चुके हैं गांव में कि आए दिन सुबह शाम उठो तो शराब पीते रहते हैं और वही शराब पीकर अपने परिवार बच्चों को मारपीट करना, उनसे बदतमीजी करना और गांव में भी विवाद होना, कई बच्चों के एक्सीडेंट में कई जिंदगियां जा चुकी है। लगभग हमारा छेगांव थाने में आप रिकॉर्ड निकाल सकते हैं कि आए दिन झगड़े तीसरे चौथे दिन थाने पे कोई ना कोई पहुंच ही जाता है।
वहीं जब